गुट मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज चसी जमाग नौमी दे लेख तुका नाल सबंदी त्विच्चों इक तुक कूड निखुटे नान का ओड़क सच रही दे उपर चर्चा करांगे सब्तों पहला असी हैडिंग लिखांगे कूड निखुटे नान का ओड़क सच रही अंडलाइन करांगे फर्स्ट फॉइंट पुमी का महापुर्क चिंतक ते विद्वान मनुखी समाय दा मान योग अंग हुन दे हन। जीवन अनुबव दे विशाल सागर विच ओ अपनी बुद्धी वीमदानी नाल सुमुच्चे जीवन दे तथांदा अजेहां मक्षन कड़ दे हन। कि जो ओन वालियां पीडियां लई सांबन योग शै बनदा है। इही मक्षन जीवन तजर्बेदा निचोड हुनदा है। जो समे तिष्थांद नाल बासा नहीं हुनदा। सगों तजर्बियां दी प्रोडता नाल हुर ताजा हुनदा जानता है। दुजे शब्दा विच जीवन अनुबव ते सेयान पदा एही निचोड एक शेहद दी ने आई हैं जो समा पैन ते हुर मिठा ते हुर गुणकारी हुनदा जानता है। एहना ने मनुखी जीवन नाल सवद्देत कई अटल सचाईया अते तथा नुँ तुकां दे रूप विच ब्यान कीता है। एहे तुकां मनुखी जीवन लई परकाश कोंज दे समान हान। क्योंके एहना विचलिया सिख्यावा मनुख नु सही सेध प्रदान कार दिया हैं। मनुख दे आच्रन नु उसारू अते शुद्ध बणों दिया हैं। एसे तरह गुरु नानक सहेव द्वारा रची बानी दियां कई तुकां मनुखी जीवन दा अधार हून कारण आम ही लोक मुहाते चड़ गईया हैं। एहना विच्चों एक तुक कूर निखुटे नानका ओड़क सच रही है। नेक्स्ट पॉइंट अर्थ सिर्गुर नानक देवजी द्वारा उच्चारी तुक कूर निखुटे नानका ओड़क सच रही दा अर्थ है के मनुख पूरी जिन्दगी चाहे जिन्ना मर्जी चूट बोल लवे अंत इक दिन कूर जा चूट दा नास हो जान्दा है ते सच ह नेक्स्ट पॉइंट उधारना इस तुक नाल सबंदेत कई उधारना सनु अपने निज्जी जीवन विच्चों मिल जान्दिया है एहे आम देख्या जान्दा है के जीवन दे हर पक अंदर चूट प्रधान हो रहा है तरम दे नाते हेठा कई तरां दे पक्खांड कीते जा रहा है अते उहना उत्ते चूट दा परधा बढ़िया होया है आम कार्विहार अते वपारक कम्मा विच चूट आम वर्त्या जांदा है राजतर बारा अते कचेहरियां विच चूट दी आम वर्तों देखी जा सकती है दावे करन वाले जिन्ना ते वो दावे कार देहन ते गवादे रूप विच ओहो तार्मिक गरंथ ते हाथ राख के सोहा खान देहन ते आख देहन के जो कहनगे साच कहनगे साच तो इलावा कोज नहीं कहनगे एही कहके वी ओहो चूट ही बोली जांदेहन नेक्स्ट उदारन है चूट ता एक मुलम्मे वर्गा हुनदा है जिस तरह पितल उते चड़या सोने दा पानी एक दिन उतर जानदा है ते अंदरों खोड उगड आउनदा है इसी तरह चूट सदा रहन वाली चीज नहीं अंत एहे नास हो जानदा है इसी नेक्स्ट उदारन है हार एक मुनुक जानदा है के चूट बोलना बुरा है पाप है पर जीवन दे आम बरतारे विच कईया समया ते एहे सदा चार्दा अंग प्रतीत होन लगदा है जदों कोई किसे दे कर जावे उसनू अत दरजे दी पोख लगई होगे अगो करवाला सतकार वज्यों आये प्रोणे नू रोटी खान ले कहे ता एहे आम रिवाज है के ओहो पुखा हुंदा भी कह दिन्दा है जी मैं हुने खाके आया हाँ पला उसनू एहे चूट बोलन दी की लोड है उसने अपने आपनू सब्याता वाला प्रगड करन लई एक चूट बोल्या एसना चूट बोलन वाले दा कुझ सोर्या नहीं जिस अगे चूट बोल्या उस दा कुझ विगडिया नहीं एमे खाम खादा चूट जीवन नू कलंक परस्त करण लहें वर्त्र आगरुत नेक्सट पॉइंट है कि चूट क्यों बोल लिया जानों कि चूट बोलन देंक कार्ण की हन क्यों लोग चूठ बोल दे हन चूठ बोलन दा कोई इक कारण नहीं सगुं अनेका कारण हन मनुख अपने कीते कु कर्मा उत्ते परदा पौन लई चूठ दा आसरा लेंडा है निके बच्चे जदों कोई माना कम कार बैठ दे हन ओह मार तों बचन लई चूठ बोल दे हन वड़ी उमर विच आम लोग कई तरा दे लालचा दीन होन करके चूठ बोल दे हन तांके ओह अपना उल्लू सिद्धा कार सकन पर इहे चूठ सदा लई सहाई नहीं हो सकता है मनुख दे जीवन विच चूठ इस तरा राच चुका है कि उसनू इसी वर्तों मिले कोई डर नहीं लगदा इसलिए एहे जीवन दा एक सुभावक अंग बान चुका है कई केंदे हन कि चूठ बोलन तो बिना गुजारा नहीं हो सकता इसलिए ओहो हमेशा चूठ दा ही सहारा लेंटों बुरेज नहीं करते नेक्स्ट पॉइंट है अपनाओन दे लाब ए असी एक कावसतों तो शुरू करांगे साचितां पर जानिये जां रिदय सच्चा होए कूड की मल उत्तरे तन करे अच्छा तोए विद्यार्थी एथे अपडियां मी होर होई कावसत्रां लेख सकते हन एहे केवल एस विच विश्वास करनाल के मेरी आत्मा विच परमात्मा जा साच वस्दा है इसलिए मैं चूठ नू अपने मान बचन जा कर्मा द्वारा नेडे ना आउन देवा एहो एक वसीला है जिस ना चूठदा नास हो के वी सदा रहन वाले साच नाल अपेद हो सकीदा है इसलिए एहे गल द्रेड कार लेनी चाहिदी है के साच ही जीवन विच सदा सहाई हो सकदा है अते अंत साच ही सही जा ठीक साबत होंदा है जी में आम कमियां अवतारा महपुर्खांदा कथन है के चूठ चूठ ही हो जानदा है ते साच प्रगट होंदा है जिनना कोई मर्जी अपना पाज लकौंदा चला जावे थोड़े चेर लई पामे कोई कुझ लाब प्रापत कार सके पर अंत साच दा ही निस्तारा होंदा है जीवन दे हर पाख विच साच जेतदा है साच दी हार्था कदर हुंदी है अते इहे हार्था शोबा पौंदा है इतिहास इस गालदा गवाह है के जित्थे वी चूठ आया ओथों बरकत ओड़ गई अंत साच दी ही जेत ओई नेक्स्ट पॉइंट ना अपनाओंदिया हानिया इस तो पहला सीक कावसतर लिखांगे कूड राजा, कूड परजा, कूड सबसंसार, कूड मंडप, कूड मारी, कूड बैसन हा विद्यार्थी एते अपनियावी कावसतरा एड कार सक दे हां इना सत्रा दा पाव विचारन तों पता लगदा है कि संसारक पदार्थ, राज, पाग, मिल्क, मारिया, साक, अंग, सब नाश्वन्थान नाश्वन्थ जीवान दा एना नाश्वन्थ पदार्था नाल प्यार लगगा होया है इसलिए एना ने सच्चे करतार नों पुलाया होया है एहे मुनुक आप नाश्वन्थ है जिनना चीजा नाल प्यार करदा है सब नाश्वन्थान इसलिए जो नास्वंत है सब कूड है पामे संसारक जीवानों चूट मिठा लगदा है पर एहे चूट ही बेडा गर्क करदा है जद के नी गिर्जान वाली नीरी रेत ही होवे उस उत्ते उसरी होई उस सारी जा इमारत किस तरह स्थेल हो सकती है साच मिर्चा चूट गोड कहन अनुसार बोहत्यानू चूट दा वरतावा चंगा लगदा है पर चूट दे पैर नहीं हुंदे इस विच शाक नहीं के दो चार दिम चूट दा पाज बनिया रेंदा है औरक साच ही जेत दा है चूट बोलन वाला अन्त शर्मिंदा हुंदा है उस दा इतबार नहीं रेंदा ते ओहो चाट बदनाम हो जांदा है कार विहार विच चूट बड़ा हानिकारक से दूंदा है अते साच सदा ही उन्ती वाल वदरा है नेक्स्ट लास्ट पॉइंट सारंच उपरोकत विचारां दे अधार ते असी एस सित्टे ते पुझदे हां के मनुख नू साच बोलन लई हिम्मत ते होंसले दी लोड है क्योंके सब गुणा अते वडियाया नालों उत्तम साच बोलना है एसले गुर्बानी दी एहे तोक कूड निखुटे नान का ओड़क साच रही सचाई पर पूर है है पल्ले तेरे साच ते कोठे चड़के नाच एहे कहावत बिलकुल एस कथन ते ठीक टुक दी है सो स्टूडेंट्स हो नसी तोक कूड निखुटे नान का ओड़क साच रही दे उपर चर्चा कीती है ते तुसी बेटे नेक्स्ट क्लास तो पहला इसनू अपनी कापियां दे उत्ते होर भी बुक्स दी सहाईता दे नाल सुन्दर लिखाई विच लिखना है ते नाल ही नाल रिवाइज भी करना है तेल देम गुड़ बाई